VT Bulletin sponsored by Uttam Singh Academy, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। आज की bulletin की खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं। रीवा जिले के अमहिया थाना क्षेत्र अंतर्गत 14 अगस्त को प्रॉपर्टी डीलर की हत्या का मामला उजागर हुआ था। चाकू और डंडे से युवक पर वार किया गया था कुछ लोगों द्वारा और हत्या को अंजाम दिया गया, जिसकी सूचना पुलिस को लगते ही रीवा पुलिस ने तत्परता दिखाई और मामले का खुलासा किया। डीएसपी प्रतिभा शर्मा द्वारा बताया गया कि पैसे के लेन देन और जमीनी विवाद के चलते हत्या को अंजाम दिया गया है। विनय मिश्रा और रोहिणी प्रसाद के बीच पैसे के लेन देन का मामला था और लंबे समय से विनय मिश्रा द्वारा मृतक से पैसे की मांग की जा रही थी। पैसे न मिलने पर आरोपी द्वारा रीवा की ही कुछ युवाओं को हत्या की सुपारी दी गई और 14 अगस्त को हत्या को अंजाम दिया गया। पाँच से दस लाख रुपए के युवकों को रोहिणी प्रसाद को मारने की सुपारी दी गई थी और अमहिया थाना अंतर्गत 14 अगस्त की रात को आरोपियों ने तीन तरीके से इस हत्या को अंजाम दिया। मामले का खुलासा करने के लिए रीवा एसपी के निर्देश पर एसआईटी का गठन किया गया था। डीएसपी प्रतिभा शर्मा, अमहिया थाना प्रभारी शिवा अग्रवाल और पुलिस स्टाफ की मदद से आरोपियों को धर दबोचा गया है। आज रीवा जिले में मुख्यमंत्री शहरी अधोसंरचना विकास के तृतीय चरण के अंतर्गत सतासी दशमलव दो नौ लाख की लागत से नाली निर्माण, सड़क निर्माण व सड़क चौड़ीकरण कार्य का पूर्व मंत्री एवं रीवा विधायक राजेंद्र शुक्ला ने भूमि पूजन किया। इस योजना के अंतर्गत वार्ड क्रमांक दो में टिकवा प्राथमिक स्कूल के पास से आरसीसी सड़क व नाली निर्माण के छब्बीस दशमलव पाँच दो लाख के कार्यों का भूमि पूजन हुआ। इसके अलावा बनिया तालाब के पास रेलवे बुक से कोलन बस्ती तिराहा तक रोड के चौड़ीकरण व स्ट्रेचिंग के निर्माण कार्य का भूमि पूजन संपन्न हुआ। इस अवसर पर विधायक राजेंद्र शुक्ला ने कहा कि सड़क के बन जाने से बस्ती वासियों को आवागमन के लिए मूलभूत सुविधा प्राप्त होगी और विंध्य विहार कॉलोनी से टिकवा वासी सीधे मुख्य मार्ग से जुड़ सकेंगे। पूर्व मंत्री ने सड़क के दोनों किनारे पटरी बनाने तथा निर्माण की गुणवत्ता पर ध्यान देने का निर्देश दिया है। रीवा जिले के जवा जनपद पंचायत क्षेत्र अंतर्गत नगमा ग्राम पंचायत में सचिव और सरपंच की साठगांठ से फर्जी बिल लगाकर वेंडरों के नाम पर दो लाख अठारह हजार रुपए की राशि आहरित कर ली गई, जिसके बाद मामला सामने आते ही जनपद सीईओ ने कार्यवाही को लेकर जिला पंचायत सीईओ को पत्र लिखा है। बताया जा रहा है कि ग्राम पंचायत नगमा में सचिव के पद पर पदस्थ अरविंद कुमार पटेल खुद दो दिन पहले निलंबित हुए थे और अपने निलंबन के बाद उन्होंने इस राशि को आहरित किया है, जिससे प्रशासनिक कार्यप्रणाली पर सवाल खड़ा हो रहा है, जिसके खिलाफ अब जवा जनपद पंचायत सीईओ के द्वारा जाँच करते हुए जिला पंचायत सीईओ को कार्यवाही का पत्र लिखा गया है। दरअसल त्योंथर तहसील क्षेत्र अंतर्गत गाँव में सचिव के पद पर पदस्थ रहते हुए अरविंद कुमार पटेल के द्वारा वित्तीय अनियमितताएँ की गई, जिसके बाद उनका स्थानांतरण जवा जनपद पंचायत क्षेत्र अंतर्गत नगमा गाँव में कर दिया गया था। इस दौरान उनकी जाँच चलती रही और 3 अगस्त को उन्हें वित्तीय अनियमितता की शिकायत पर निलंबित कर दिया गया, जिसके बाद 6 अगस्त के दिन उन्होंने शासकीय खाते से फर्जी तरीके से दो लाख अठारह हजार रुपए की राशि निकाल ली।
मेरे संज्ञान में ये बात मेरे क्षेत्रीय पंचायत समन्वयक अधिकारी के द्वारा लाया है मेरे ध्यान में, और उस पर त्वरित कार्रवाई करते हुए मैंने जब खंगाला मामले को और मैंने पंचायत इंस्पेक्टर को भेजा इसके मामले की सत्यता को जानने के लिए, तो उन्होंने जो मुझे प्रतिवेदित किया है वो ये है कि हमारा एक अरविंद सिंह पटेल करके सचिव था ग्राम पंचायत नगवा में, जो अभी अभी दो तीन महीना पहले त्योंथर जनपद से आए थे और वो तीन महीना काम करता रहा, लेकिन उन्हों उनका अपना पुराना मामला था त्योंथर जनपद में, कुछ राशि की गबन वगैरह का मामला था, तो सीओ सर ने शिकायत सिद्ध पाए जाने पर उन्हें निलंबित कर दिया गया था और निलंबन का आदेश तीन तारीख को प्राप्त हुआ, तीन तारीख को निलंबित हुआ वो। निलंबित होने के दो तीन दिन बाद 6 अगस्त को 2021 को उन्होंने दो लाख अट्ठारह हजार रुपये राशि सरपंच के साथ मिलकर आहरित किया है, जो अनधिकार चेष्टा है, अनधिकृत रूप से उन्होंने आहरण किया है। निश्चित रूप से इसमें जो है बड़ी कार्रवाई करने का प्रस्ताव मैं सीओ जिला पंचायत सर को मैंने प्रेषित किया हुआ है। देखिए, सीओ जिला पंचायत सर को मैंने प्रतिनिधित्व कर दिया है, अब आगे देखिए दो दिन में कार्यवाही संभव है।
रीवा जिले के समान थाना क्षेत्र के दैनिक जागरण मोड़ के पास प्रताप ज्वेलर्स के सामने बाइक सवार दो नकाबपोश बदमाशों ने महिला के गले से चेन स्नेचिंग की वारदात को अंजाम दिया। पीड़िता श्वेता श्रीवास्तव, जो दैनिक जागरण मोड़ के अंदर रहती हैं, 27 अगस्त की रात इस घटना यह घटना हुई। तकरीबन 9 बजे सब्जी खरीदने के लिए वह मेन रोड की तरफ आई और घात लगाए बैठे बाइक सवार दो बदमाशों ने महिला के गले से 2 तोले की चेन खींचकर मौके से फरार हो गए। वहीं महिला के द्वारा इस घटना की जानकारी डायल 100 को दी गई, मगर घंटों पुलिस का इंतजार करने के बाद भी पुलिस मौके पर नहीं पहुँची थी। हालाँकि अभी सीसीटीवी कैमरे की मदद से इस पूरी घटना की जाँच पुलिस द्वारा की जा रही है। रीवा में आज विप्र सेवा संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव शुक्ला के आयोजन में संजय गांधी अस्पताल में वाटर कूलर की भेंट की गई। कार्यक्रम स्वर्गीय शशांक शुक्ला एवं प्रशांत तिवारी की पुण्य स्मृति में किया गया, जिसमें संजय गांधी के अधीक्षक डॉक्टर मनोज इंदुलकर सहित कलेक्टर लैया जाटी भी उपस्थित रहे। इस दौरान कलेक्टर ने कहा कि विप्र सेवा संघ सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हमेशा से हिस्सा लेती है। कई क्षेत्रों में संघ द्वारा अत्यंत सराहनीय कार्य किए गए हैं। संघ द्वारा कोरोना काल में भी लोगों को मास्क, भोजन और ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध कराए जा चुके हैं और अब जब अस्पताल को वाटर कूलर की आवश्यकता थी तो संघ द्वारा इस आवश्यकता की भी पूर्ति की गई। सिंगरौली ज़िले में पूर्व मंत्री कमलेश्वर पटेल के खिलाफ नेशनल हाईवे में बिना अनुमति के प्रदर्शन करने के मामले में शिकायत दर्ज करवाई गई है। असल में कांग्रेस सरकार में पूर्व मंत्री रहे कमलेश्वर पटेल ने गुरुवार को ज़िले के देवसर इलाके से गुजरने वाले नेशनल हाईवे क्रमांक उनतालीस में बिना अनुमति के धरना दिया, बल्कि नेशनल हाईवे पर तंबू लगाकर जाम भी किया था, जिसके बाद देवसर एसडीएम की शिकायत पर जियावान थाने में पूर्व मंत्री के खिलाफ अलग अलग धाराओं में मामला दर्ज कर लिया गया है। इसके साथ ही धरने में शामिल रहे अन्य 2000 से अधिक लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करवाया गया है। सिंगरौली से पुष्पलेश द्विवेदी की रिपोर्ट।
पहली बात तो मैं बताना चाहूँगा कि कल जो धरना प्रदर्शन हुआ उसके लिए अनुमति चाही गई थी जिसको जो है जिसके लिए अनुमति हम प्रशासन की तरफ से नहीं दी गई थी। दूसरा जो है यहाँ पे और ख़ास तौर से जो है राष्ट्रीय राजमार्ग पे इस तरह का जो है जुलूस निकालना और उसके बाद जो है वहाँ पे धरना प्रदर्शन करना, इस चीज़ की अनुमति नहीं दी गई थी। इसके ऊपर जो है प्रशासन की तरफ से जियावन थाना में एफआईआर दर्ज कराई गई है। धाराएँ तीन सौ इकतालीस, एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनचास इंडियन पीनल कोड की और राष्ट्रीय राजमार्ग अधिनियम की धारा आठ ब के अंतर्गत एफआईआर तहसीलदार के द्वारा दर्ज कराई गई है।
सीधी ज़िले के परेड ग्राउंड में विभिन्न विभागों के सहयोग से खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें ज़िले के विभिन्न छात्र छात्राएँ भाग ले रहे हैं। इसके तहत अलग अलग विधाओं की प्रति, प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जा रहा है। इस बीच ज़िले के पुलिस कप्तान पंकज कुमावत भी प्रतिभागियों का उत्साह बढ़ाने के लिए परेड ग्राउंड पहुँचे। आपको बता दें कि हर साल ही युवाओं में आउटडोर गेम और स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता लाने के लिए इस प्रकार के खेलकूद का आयोजन किया जाता है। जिला प्रशासन द्वारा जहाँ विजेताओं को प्रशस्ति पत्र और पुरस्कार देकर सम्मानित किया जाता है, तो वहीं श्रेष्ठतम खिलाड़ियों को संभाग और राज्य स्तरीय प्रतियोगिताओं में जाने का भी अवसर दिया जाता है। सीधी से अभिलाष मिश्रा की रिपोर्ट। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। सीधी ज़िले में आज दोपहर करीबन ढाई से साढ़े तीन के बीच किशन साकेत की तालाब में डूबने से मृत्यु हो गई। आपको बता दें कि किशन साकेत दोपहर को तालाब में नहाने के लिए गया हुआ था, जहाँ तालाब में डूबने से उसकी मृत्यु हो गई। किशन साकेत को जिला जिला अस्पताल लाया गया है, उसे मृत घोषित कर दिया गया। पुलिस द्वारा बॉडी का पंचनामा तैयार करवा करके पोस्टमार्टम के लिए भेजा जा रहा है। बात करते हैं bulletin की आखिरी खबर की। आज सिंगरौली ज़िले में प्रधानमंत्री आवास के पात्र हितग्राहियों से प्रदेश के मुखिया शिवराज सिंह चौहान ने वर्चुअल माध्यम से गरीब तथा असहाय तबके के लोगों के लिए प्रधानमंत्री राशि का वितरण किया। यह कार्यक्रम बैढ़न स्थित सामुदायिक भवन में आयोजित किया गया, जहां बतौर मुख्य अतिथि सीधी सिंगरौली सांसद रीति पाठक ने प्रधानमंत्री आवास के पात्र हितग्राहियों को खुद के हाथों से चेक वितरित करते हुए हितग्राहियों को पक्के मकान की सौगात दी। इस दौरान कार्यक्रम में प्रथम किश्त के बासठ, द्वितीय किश्त के दो सौ बहत्तर तथा तृतीय किश्त के 235 हितग्राहियों को इस योजना का लाभ मिला है। इस दौरान जिले के पाँच सौ उनहत्तर लोगों के खातों में कुल पाँच सौ इक्यावन चार सौ इक्यावन दशमलव चार शून्य लाख रुपए घर बनाने के लिए हितग्राहियों के खातों में जमा किए गए हैं। इस दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह कई जिलों के पात्र हितग्राहियों से वर्चुअल माध्यम से जनसंवाद भी किया। वहीं कार्यक्रम खत्म होने के बाद सांसद रीति पाठक सभी हितग्राहियों को नए घर की सौगात मिलने पर शुभकामनाएं देते हुए उन्होंने कहा कि हमारी सरकार देश के हर वर्ग के लोगों के लिए कार्य कर रही है। हमारी सरकार का मकसद है कि देश का कोई भी व्यक्ति झोपड़पट्टी या कच्चे मकान में न रहे, सभी के लिए पक्के मकान हो। इसके साथ ही सरकार और कई योजनाओं के माध्यम से लोगों को हर तरह के लाभ देने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है, जिससे अब प्रदेश सहित पूरे देश में हर किसी के पास अपना एक पक्का मकान होगा। इसके लिए हम केंद्र तथा राज्य सरकार का आभार व्यक्त करते हैं। वहीं सिंगरौली विधायक रामललू वैश्य ने भी सरकार की चल रही योजनाओं के बारे में लोगों को बताते हुए कहा कि सरकार सभी के सोच और जिले के विकास को लेकर गंभीर है। हर तबके के लोगों की जरूरत को ध्यान में रखकर सरकार कार्य कर रही है। सिंगरौली से पुष्पलेश द्विवेदी की रिपोर्ट। विंध्य की तमाम खबरें लेकर कल फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए विन्ध्या टाइम्स। बहुत बहुत धन्यवाद।